विरोध ही करना है, वो तो विरोध करते रहे, क्योंकि इनका एजेंडा ही है ये विरोध करना। विरोध करने वाले भी जानते हैं कि उनका विरोध एक्सपायर हो रहा है, इसलिए अब वो नए एजेंडे पर आ गए। Congress ने आज से नौ साल नौ सवाल का कैंपेन शुरू कर दिया, जिसमें modi sarkar के नौ साल होने पर नौ सवाल पूछे जा रहे हैं। और ये नौ सवाल Congress के लिए घातक है, क्यों अभी आगे बताऊंगा। इन नौ सवालों में अर्थव्यवस्था का सवाल किया गया कि ऐसा क्यों है कि देश में महंगाई और बेरोजगारी आसमान छू रही है, क्यों अमीर और अमीर हुए हैं और गरीब और गरीब हो गए हैं, सार्वजनिक संपत्तियों को मोदी जी के मित्रों को क्यों बेचा जा रहा है, आर्थिक विषमताएं क्यों बढ़ी। कृषि और किसान का सवाल किया गया, ऐसा क्यों है कि पिछले नौ सालों में भी किसानों की आय दोगुनी नहीं हुई, काले कृषि कानूनों को रद्द करते समय किसान संगठनों के साथ समझौते को अभी तक लागू क्यों नहीं किया गया, एम एस पी की गारंटी क्यों नहीं दे रही है सरकार। भ्रष्टाचार, मित्रवाद, ऐसा क्यों है कि अडानी को फायदा पहुंचाने के, के लिए एल आई सी और एस बी आई में जमा जनता के खून पसीने की कमाई को दांव पर लगा दिया। भ्रष्टाचार को खत्म करने की बात करने वाले प्रधानमंत्री इस पर जवाब क्यों नहीं देते कि अडानी की फर्जी कंपनियों में बीस हजार करोड़ किसके हैं। चीन और राष्ट्रीय सुरक्षा को चौथा सवाल उठाया बनाया इन्होंने कि ऐसा क्यों है कि चीन को लाल आंखें दिखाने की बात करने वाले प्रधानमंत्री ने उसे दो हज़ार बीस में क्लीन चिट दे दी, जबकि वो आज भी हमारी जमीन पर कब्जा करके बैठा है। पांचवां सवाल इनका सामाजिक सद्भाव का है कि ऐसा क्यों है कि चुनावी फायदे के लिए जानबूझकर बंटवारे की राजनीति को हवा दी जा रही है, समाज में डर का माहौल बनाया जा रहा है। छठा, सामाजिक न्याय, ऐसा क्यों है कि महिलाओं, दलितों, एस सी, एस टी, O B C और अल्पसंख्यकों के खिलाफ हो रहे अत्याचारों पर प्रधानमंत्री चुप है। सातवां, लोकतांत्रिक संस्थाएं, ऐसा क्यों है कि विपक्षी दलों और नेताओं के खिलाफ बदली भावना से कार्रवाई की जा रही है, क्यों जनता द्वारा चुनी हुई विपक्षी दलों की सरकारें गिराई गई हैं। इस तरह के सवाल किए गए। आठवां सवाल किया कि जनकल्याण की योजनाएं, ऐसा क्यों है कि बजट में कटौती करके मनरेगा जैसी जनकल्याण की योजनाओं को कमजोर किया गया है। नौवां सवाल, कोरोना मिसमैनेजमेंट, ऐसा क्यों है कि कोरोना के कारण चालीस लाख लोगों की मौत के बाद उनके परिवारों को मुआवजा देने से मना कर दिया गया, क्यों अचानक लॉकडाउन करके लाखों कामगार साथियों को घर जाने के लिए मजबूर किया गया, उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया गया। तो नौ साल पर Congress के ये नौ सवाल। अब ये वही पुरानी बातें हैं जिनके आधार पर मोदी विरोध का एजेंडा सालों से चलाया जा रहा है, लेकिन सच्चाई क्या है वो मैं आपको बताता हूं और आप ये सुनिए। जब आप सच्चाई सुनेंगे, फैक्ट सुनेंगे, तो आपको समझ में आएगा कि बॉस इसका मतलब इनके पास तो Narendra Modi को लेकर कोई मुद्दा ही नहीं है, कोई कोई फैक्ट्स और फिगर्स ही नहीं है। जैसे अर्थव्यवस्था, इसका मुद्दा ये लोग बना रहे हैं ना भाई कि भाई अर्थव्यवस्था आपने दी, महंगाई बढ़ी हुई है। अरे बॉस, दो हज़ार तेईस के लिए जो ग्रोथ रेट है, ग्रोथ रेट वो सात परसेंट है, सेवन परसेंट।
दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था कौन है? भारत। I am F, world bank, ये ब्राइट स्पॉट बता रहे हैं इंडिया को कि भैया इंडिया जैसा चमक रहा है वैसा दुनिया में कोई देश नहीं चमक रहा। तो जिस इंडिया को ब्राइट स्पॉट बता रहे हैं उसको ये लोग कह रहे हैं कि अर्थव्यवस्था मोदी जी ने डुबा दी। इसका मतलब आप तो गलत मुद्दा उठा रहे हैं भाई। महंगाई का मुद्दा कह रहे हैं कि भाई आप देखिए महंगाई जो है वो किस तरह से नरेंद्र मोदी सरकार ने बढ़ा दी। दो हज़ार चौदह से दो हज़ार बाईस तक, दो हज़ार चौदह से दो हज़ार बाईस तक, ये औसत बता रहा हूं आपको, औसत महंगाई वो सेवन परसेंट से नीचे रही है। मतलब कोरोना आ गया, रूस यूक्रेन युद्ध आ गया, दुनिया में महंगाई से लोग बाप बाप कर रहे हैं, देश डूब रहे हैं, लोग एक वक्त का खाना छोड़ रहे हैं, फिर भी इंडिया में महंगाई जो है वो कई देशों के मुकाबले कम है। लेकिन अगर अगर आप देखेंगे यू पी ए टू के दौरान दो साल यू पी ए टू, दो हज़ार दस, ग्यारह और दो हज़ार तेरह चौदह, तेरह चौदह, ये डबल डिजिट में थी महंगाई भाई, डबल डिजिट में जिनके जमाने में महंगाई थी। और तब कोई रूस यूक्रेन युद्ध नहीं हो रहा था, तब कोई कोरोना का संकट नहीं था। ग्यारह पॉइंट नौ परसेंट, दस परसेंट दो हज़ार तेरह में, और अभी अप्रैल दो हज़ार तेईस में, अप्रैल दो हज़ार तेईस में कितनी है महंगाई दर? चार पॉइंट आठ परसेंट बॉस, चार पॉइंट आठ परसेंट। दुनिया बाप बाप कर रही है, उसमें इंडिया में चार पॉइंट आठ परसेंट महंगाई दर है। और आप कहते हैं महंगाई जो है वो भारत में क्यों ज्यादा? आपका तो पहला ही सवाल जो है वो गड्ढे में गिर गया। पाकिस्तान में महंगाई कितनी है? पाकिस्तान में महंगाई देखिए, पाकिस्तान में महंगाई छत्तीस परसेंट पे बॉस, छत्तीस परसेंट। पड़ोसियों का हाल दिखा रहा हूं। श्रीलंका, श्रीलंका में महंगाई दर आज की डेट में तैंतीस परसेंट पर है। बांग्लादेश, बांग्लादेश एक और पड़ोसी, यहां पर महंगाई दर नौ परसेंट पर है, डबल डिजिट छूने वाली है। अरे ब्रिटेन देख लीजिए भाई, यू के में आठ पॉइंट सात परसेंट पर महंगाई दर है। जर्मनी में सात पॉइंट दो है, सात पॉइंट दो परसेंट, वहां तो मंदी चल रही है। और इंडिया में अभी आपको मैंने बताया, इंडिया में चार पॉइंट आठ परसेंट पर है लेटेस्ट जो आया है डेटा। कहां लोग कहां पहुंचे हुए हैं और इंडिया चार पॉइंट आठ परसेंट की महंगाई दर पर, और ये लोग कह रहे हैं कि मोदी जी के खिलाफ पहला सवाल, महंगाई आपने बढ़ा दी, अर्थव्यवस्था डुबा दी। अरे भैया आपका तो सवाल ही डूब गया, फैक्ट से जाइएगा तो।
फिर उन्होंने किसानों का सवाल किया कि भाई एम एस पी की बात की, एम एस पी पे कानून क्यों नहीं बनाते? भाई एम एस पी पे कानून आप भी नहीं बनाते थे, मनमोहन सिंह भी नहीं बनाते थे, क्योंकि उनको पता था ये डेवेस्टेटिंग होगा, देश को बर्बाद कर देगा। लेकिन एम एस पी पर खर्च कितना हो रहा है सालाना, अगर आप देखिए एम एस पी पर खर्च देखिए जो ये सरकार कर रही है, दो लाख सैंतीस हजार करोड़, दो लाख सैंतीस हजार करोड़ का खर्च कर रही है। खाद सब्सिडी जो दे रही है किसानों को, वो खाद सब्सिडी पर सरकार ने जो है वो खर्च किया है एक लाख अठहत्तर हजार करोड़, एक लाख अठहत्तर हजार करोड़। आप कह रहे किसानों के लिए कुछ हो ही नहीं रहा है। किसान सम्मान निधि के एस एन, इस पर अभी तक दो लाख करोड़ रुपए किसानों के अकाउंट में जा चुके हैं। आप कह रहे हैं किसानों के लिए कुछ कर ही नहीं रहा, आपका तो यह मुद्दा भी गड्ढे में गया। एम एस पी को लागत का डेढ़ गुना फिक्स कर दिया, एम एस पी लगातार बढ़ाई, जैसे धान की एम एस पी दो हज़ार चौदह में तेरह सौ दस रुपए प्रति क्विंटल थी, दो हज़ार बाईस में बढ़ाकर दो हज़ार चालीस रुपए प्रति क्विंटल है। गेहूं की एम एस पी दो हज़ार चौदह में चौदह सौ रुपए क्विंटल थी, आज के डेट में इक्कीस सौ पच्चीस रुपए क्विंटल हो गई थी दो हज़ार बाईस में। यह मुद्दा भी आपका हवा में चला गया। आप तो खुद ही बता रहे हैं, सवाल रखते हैं, पत्रकार जो है वो फैक्ट्स निकालते हैं, पता चलता है मोदी पास हो गए, आप फेल हो गए। इसी तरह से कांग्रेस के नौ सवालों में वही घिसी पिटी बात भी है कि अडानी को फायदा पहुंचाने के लिए एल आई सी और एस बी आई में जनता की गाढ़ी कमाई को दांव पर लगा दिया, जबकि सच यह है कि अडानी ग्रुप में एल आई सी के निवेश वैल्यू लेटेस्ट आंकड़ा आया और आपको क्या कहता है वो आंकड़ा पता है? एल आई सी का निवेश या एल आई सी देखिए, सिर्फ एल आई सी के बारे में आपको बताता हूं। अडानी ग्रुप में अडानी ग्रुप में जो निवेश किया एल आई सी ने, जो पैसा, आपका पैसा अडानी ग्रुप में लगाया, उस निवेश की मार्केट वैल्यू आज की डेट में कितनी है आपको पता है? वो आज की डेट में है चौवालीस हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए, चौवालीस हजार सात सौ पचास करोड़। जबकि एल आई सी ने निवेश किया, कितना किया था निवेश, मतलब कितना पैसा लगाया था जो बढ़कर चौवालीस हजार सात सौ करोड़ हो गया है, वो पैसा एल आई सी ने लगाया था इकतीस हजार दो सौ करोड़ रुपया। तो जो लोग कह रहे हैं कि एल आई सी का पैसा डुबा दिया अडानी ग्रुप में इन्वेस्ट करा के, बॉस इकतीस हजार करोड़ रुपया आज की डेट में चौवालीस हजार सात सौ पचास करोड़ रुपया बन चुका है।
इसी तरह कुछ दिन पहले एल आई सी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए थे। एल आई सी का प्रॉफिट, एल आई सी का फायदा पांच गुना बढ़ चुका है बॉस, और पांच गुना बढ़कर वो पहुंच चुका है तेरह हजार चार सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए पर। तो जो लोग कह रहे थे एल आई सी का पैसा डुबा दिया, उनसे पूछिए बॉस, नेताओं से भी पूछिए और पत्रकारों से भी पूछिए। मैं हाथ जोड़ जोड़ के कहता था कि एल आई सी में गरीब से गरीब आदमी, बुजुर्ग से बुजुर्ग आदमी अपनी गाड़ी कमाई लगाता, उनसे झूठ मत बोलिए, किसी को हार्ट अटैक आ जाएगा। लेकिन ये लोग झूठ बोलते रहे सिर्फ नरेंद्र मोदी को घेरने के नाम पे। देखिए कैसे एल आई सी का फायदा हो रहा है, देखिए कैसे आपका पैसा बढ़कर चौवालीस हजार सात सौ पचास करोड़ हो गया।